बॉलिवर अबिनेतरी आलिया भट ने अपने बॉइफरेंड रणवीर कपूर और उनके परिवार के साथ किस्मस पार्टी मनाने के बाद काम पर वापस लोड़ गई हैं बता दे की उन्हें संजे लीला बंसाली की फिल्म कूंगा भाई काट्या वारी की स्योटिंग फिर से शुरू कर दी है आलिया ने इस्टेगराम पर एक सेलफी शेर की है सेलफी में अपने मेकप के लिए वो एक कुरसी पर पैठी नजर आ रही है बताने कि आलिया भड संजे लीला बंसाली की फिल्म से पहले वे महापलेश्वर में SS राजमौली की आरार की स्योटिंग कर रही थी आलिया ने अपने इस्ट्राग्राम स्टोरी में शेयर कर लिखा है काम पर वापस आ गई हूँ सेल्फी में आलिया मिरर के सामने बैठी है फिल्म में अपने लुक का खुलासन ना करते हुए आलिया ने अपना चेहरा फोन से ढख लिया है सेल्फी में आलिया ब्लैक कलर की ड्रस में नजर आ रही है बताने कि आलिया की आने वाली फिल्म गूंगा भाई काट्यावारी, संजे लीला बंसाली द्वारा निर्देशित है और एस हुसेन जैदी की किताब पर अधारी थै फिल्म मुंबाई की माफिया कुइंस पर अधारी थै जिसमें आलिया ने एम भूमी का निभाई है मेडिया रिपोर्ट के माने तो लॉकड़ाउन के बाद अक्टूबर के महिने में फिल्म की शूटिंग फिट से सुरूट खी गए ती बता दे कि आने वाले साल में आलिया कई فिल्मों में नजर आने वाली है आलिया भट आयान मुकरजी की फिल्म ब्रमास्तर में नजर आएंगी फिल्म में उनके बॉइफरं रर्वी कपूर भी है और ये पहली बार होगा जब वे दोनों स्क्रीन इस पे साजा करते दिखाई देंगे आलिया के पास एस एस राजमौली की आर आर और करण जोहर की तक्त भी है आलिया भट ने बॉलिवोड में अपने डेवियो साल तोजर बारा में करण जोहर की फिल्म स्टूर्ट आफ दा इयर से किया है जिसके बाद उन्होंने कई बड़े सितारे के साथ काम किया है इंडियन वैंड न्यूस्टे बूर रिपोर्ट